ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। दोस्तों, Swapn Shastr के अनुसार स्वप्न का फल अलग-अलग होता है। यह निर्धारित करता है आपने कैसा स्वप्न देखा या आपने किस समय स्वप्न देखा, क्योंकि एक रात्रि में चार प्रहर होते हैं, चाहे आप प्रहर बोलिए और या चाहे खंड बोलिए, ठीक है, आपकी जानकारी के लिए है। तो जो पहला है वो Pradosh kal होता है या Pradosh kal खंड कहते हैं, दूसरा निशित काल, और तीसरा है त्रियामा काल, और चौथा है ऊषा काल। मैं इन सभी कालों के विषय में वीडियो के अंत में बताऊंगा। आप उसमें निर्धारित करना कि आपने कब स्वप्न देखा। पहले मैं आपको आज मल से संबंधित स्वप्न के विषय में बताऊंगा, जैसे किसी को मल करते हुए देखना, Sapne Me Mal Dekhna, Sapne Me Mal Saf Karte Dekhna, मल को शरीर में लगाते हुए देखना, मल खाते हुए देखना, स्वयं को मल करते हुए देखना, बिस्तर पर लैट्रिन हो जाना या फिर अपने पैंट में लैट्रिन कर देना, छोटे बच्चों को लैट्रिन करते हुए देखना, इन स्वप्न के क्या शुभ व अशुभ फल होते हैं ये आज इस वीडियो में आप जानेंगे। तो पहला स्वप्न है हमारा Sapne Me Mal Karte Huye Dekhna. अगर आपने Sapne Me Mal करते हुए अर्थात लैट्रिन करते हुए देखते हैं तो यह बहुत शुभ स्वप्न है, इससे धन लाभ होने का संकेत आपको मिल रहा है। और अगर आप स्वयं को मल करते हुए देखते हैं तो आपका स्वास्थ्य उत्तम होने वाला है और जल्द ही आपको धन लाभ होने वाला है। नंबर दो, Sapne Me Mal Dekhna. दोस्तों, अगर कहीं आप जा रहे हैं और आपको मल दिखाई दे जाए तो आपको निकट भविष्य में सोने की वस्तुएं या रुका हुआ धन प्राप्त करने का संकेत मिल रहा है। यह स्वप्न आपके लिए शुभ फलदायी है। नंबर तीन, Sapne Me Mal Saf Karte Huye Dekhna. दोस्तों, अगर आप सपने में मल या लैट्रिन साफ करते हुए देखते हैं तो इसका संकेत शुभ माना गया है। यह स्वप्न इस ओर संकेत करता है कि निकट भविष्य में आपका रुका हुआ धन मिलने वाला है। नंबर चार, मल को शरीर में लगाते हुए। दोस्तों, अगर सपने में आप अपने शरीर पर मल लगाते हुए देखते हैं तो इसका संकेत बहुत ही शुभ देने वाला है। आपको निकट भविष्य में आपकी सोच से भी ज़्यादा धन मिलने वाला है। तो ये स्वप्न आपके लिए बहुत ही शुभ है। नंबर पाँच, Sapne Me Mal खाना। दोस्तों, अगर आप सपने में स्वयं को मल खाते हुए देखते हैं तो यह स्वप्न आपको यह संकेत दे रहा है कि आपका रुका हुआ धन मिलने वाला है, आप परेशान मत होइए। अब अगला है सपने में बिस्तर पर या अपने ही कपड़े में लैट्रिन कर देना। दोस्तों, अगर आप सपने में अपने पैंट में या बिस्तर पर लैट्रिन करते हुए देखते हैं, अर्थात मल करते हुए देखते हैं, तो यह स्वप्न इस बात का इशारा करता है कि आप अपनी गलत आदतों को छिपाने की कोशिश करते हैं, आपको उनसे अतिशीघ्र छुटकारा पा लेना चाहिए। तो आप सतर्क हो जाइए, आप अपनी बुरी आदतों को छोड़ दीजिए। यह स्वप्न आपको संकेत कर रहा है, ठीक है। अब आते हैं अपने अगले स्वप्न के विषय में। अगर आप छोटे बच्चे को लैट्रिन करते हुए स्वप्न में देखते हैं तो उसका क्या फल होगा ये भी जान लें। अगर आप कोई इस प्रकार का सपना देखते हैं जिसमें छोटा बच्चा लैट्रिन कर रहा है, तो यह स्वप्न आपको संकेत करता है कि आप जो कार्य कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी, और यदि आपका कहीं धन फंसा हुआ है तो वह शीघ्र मिलने वाला है। तो दोस्तों, आपने इसमें से कौन सा स्वप्न किस प्रहर में देखा ये ज़रूर बताना। और दोस्तों, अगर चैनल पर आप नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इसी प्रकार का वीडियो या इससे रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर हमेशा मिलता रहेगा। अब आप जान लीजिए कि प्रहर क्या होता है और वह जो स्वप्न आपने देखा किस प्रहर में देखा है, ये आप स्वयं जान लीजिएगा, उसका कितना फल आपको मिलने वाला है। तो मेरा पहला है प्रदोष, ठीक है, अर्थात Pradosh kal से तीन घंटे तक का समय। अगर इस खंड में आपने कोई स्वप्न देखा तो इसका संकेत है कि एक वर्ष के अंदर यह स्वप्न आपको फल देगा। आप चाहे जैसा भी स्वप्न देखे हो, वो डिपेंड करता है कि आपने कौन सा स्वप्न देखा है। नंबर दो, अर्धरात्रि से पूर्व तीन घंटे तक का समय। दोस्तों, इस खंड में देखा गया स्वप्न छः महीने में अपना फल दे देता है। नंबर तीन, अर्धरात्रि के बाद तीन घंटे तक इस प्रहर में देखा गया स्वप्न छः मास के अंदर अपना फल दे देता है। अर्धरात्रि के बाद तीन घंटे के अंदर जो आप स्वप्न देखते हैं तो इस प्रहर में देखा गया स्वप्न अक्सर छः महीने के अंदर अपना फल दे देता है। नंबर चार, सूर्योदय से पूर्व तीन घंटे का समय। दोस्तों, यह बहुत ही शुभ समय होता है। इस प्रहर में देखा गया स्वप्न एक माह के अंदर फल दे देता है और अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में कोई स्वप्न देखते हैं तो उसका फल उसी दिन ही आपको प्राप्त हो सकता है। इस प्रहर में देखा गया स्वप्न बहुत ही कम समय में अपना फल दे देता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट कीजिएगा और साथ के साथ हो सके तो शेयर कीजिए, जिससे अन्य लोग भी इसका लाभ उठा सकें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।